हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग जब सीढ़ी बनाते हैं, यानी जो अपना जीना बनाते हैं, तो उसमें जो जाल होता है वो जाल कैसे बांधा जाता है। दोस्तों, जब हम खुद से अपना घर बनाते हैं या तो मिस्त्री या ठेकेदार से, तो हम ये हमारे पास स्ट्रक्चर का ड्राइंग नहीं होता है, हमारे पास जो Steel Design होता है वो नहीं होता है कि हमें कैसे बांधना है, कैसे जीने में सरिया देना है। तो हम अक्सर ठेकेदार और मिस्त्री होते हैं वो हमारा जो जीना है वो सिंपल तरीके से सिंगल जाली में बांध देते हैं। तो इस video में आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा कि सिंपल जो जाली होती है जो जीने में यहाँ पे बांधा गया है वो आपको कैसे बांधना है और उसमें आपको किन बातों का ख्याल रखना है और कौन-कौन से मिस्टेक उसमें होता है वो मिस्टेक आपको नहीं करना है। तो चलिए video को डिटेल में शुरू करते हैं। दोस्तों, वैसे तो आपको बता दूं कि सिंपल जो यानी सिंगल जो जाली हम जीने में बांधते हैं दोस्तों, ये गलत तरीका है। इसमें दोस्तों कभी ना कभी आने वाले टाइम में बाद में आपको पाँच साल दस साल बाद जब इस पे कंटिन्यू लोड पड़ता है, यानी जब हम इस पे आते जाते हैं और हमारा बिल्डिंग और जैसे हम एक दो फ्लोर ऊपर बना लेते हैं तो हमेशा आना जाना लगा रहता है, तो इससे कभी ना कभी उसमें क्रैक आपको देखने को मिलता है। इसलिए दोस्तों मैं ये बताने से पहले आपसे कहूँगा कि आपको कभी भी डबल जाली का जीना यहाँ पे सरिये का बांधना चाहिए, लेकिन यहाँ सिंगल जाली यूज किया जा रहा है और अभी भी हमारे गांव या बहुत सारे शहरों में ऐसा सिंपल जो सिंगल जाली है यही बांध के यूज किया जाता है। तो दोस्तों इसमें जैसा आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो जीने की चौड़ाई है यहाँ तीन फीट तीन इंच की दी गई है और जो यहाँ पे जो सरिया यूज किया गया है ये बारह एम एम का, यानी छोटा दूरी, यानी कि जो हमारा मेन बार है और जो लंबा आप सरिया नीचे देख रहे हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार, वो भी बारह एम एम का यूज किया गया है। और दो सरिया के बीच में जो आपको ये बॉक्स बना हुआ दिख रहा है, यानी सेंटर टू सेंटर इसका स्पेसिंग यहाँ पे पाँच से छः इंच का दिया गया है। आपको पाँच से छः इंच ही रखना चाहिए। और जैसा आप यहाँ देख रहे हैं दोस्तों, ये यहाँ पे पहला जब लैंडिंग यहाँ चढ़ता है तो पहले लैंडिंग के बाद से अब हमको यहाँ पे ऊपर यहाँ पे चढ़ाना है जीना। तो यहाँ देख सकते हैं कि ऊपर चढ़ने के लिए पहले हम एक बार में एक ही हम ढलाई करते हैं, एक ही पोर्शन, तो फिर आगे अब यहाँ से इसको ऊपर हमारे यानी छत जो बन रहा है और छत का बीम बन रहा है उसमें ये जो सरिया आप देख रहे हैं यहाँ ओवरलैपिंग के लिए पहले हमारे लैंडिंग से तीन से चार फीट का यहाँ पे सरिया छोड़ा गया है, जो कि हमारा आप यहाँ देख रहे हैं ऊपर में बीम दिख रहा है और आपका छत का यहाँ पे जब सरिया बांधा जाएगा तो उसके नीचे नीचे इस सरिये में ओवरलैपिंग करके यानी और लंबा सरिया इसमें फंसा के और फिर उस बीम के नीचे नीचे छत के जाल में बांध दिया जाएगा। तो ये आपको कम से कम यहाँ पे तीन से साढ़े तीन फीट का यहाँ पे ओवरलैपिंग के लिए सरिया छोड़ना होता है।
दोस्तों, अब इस जीने में मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, जैसा आप यहाँ देख रहे हैं कि पिलर के पास यहाँ पे सरिया को काट के छोड़ दिया गया है, जो कि बहुत गलत तरीका है। यहाँ पे या तो पहले से यहाँ पिलर से जब पिलर कास्टिंग हो रही थी तो उसमें से सरिया निकाल के छोड़ा जाना चाहिए था, ताकि पिलर के सरिये से इसके जीने के जो स्टील है, सरिया है, उसको कनेक्ट कर दिया जाए, जिससे इसके डबल मजबूती मिले और हमारे जीने का लोड हमारे पिलर पे चला जाए। अब यहाँ पे सरिया कोई हमारे पिलर से कनेक्ट नहीं है, तो यहाँ पे जो लोड का बात है वो हमारे पिलर पे जा ही नहीं रहा है। दोस्तों, यहाँ अगली मिस्टेक मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ आप जो देख रहे हैं, यहाँ सरिया जो बांधा गया है ये एक बराबर नहीं बांधा गया है। कोई आप सरिया में जो सेंटर टू सेंटर या बीच का बॉक्स बन रहा है, ये आप देख रहे हैं कोई चार इंच का है, कोई छः इंच का है। यहाँ जैसे आप बीच में देख रहे हैं कि ये यहाँ पे सात इंच का भी बॉक्स बन रहा है। तो दोस्तों, कोशिश ये करनी चाहिए कि जो भी आप सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग बना रहे हैं, एक बराबर आपको स्टील यहाँ पे बांधना चाहिए। दोस्तों, यहाँ जो जीना बनाया जा रहा है इसका अगला प्रोसेस ये है कि हम यहाँ पे सरिया बांधने के बाद इसमें फिर अलग से कास्टिंग किया जा रहा है। कास्टिंग का जो थिकनेस है यहाँ पे तीन से चार इंच का रखा जा रहा है। लेकिन दोस्तों, कास्टिंग करने से पहले आपको यहाँ कवर ब्लॉक ज़रूर यूज कर लेनी चाहिए, क्योंकि अगर आप कवर ब्लॉक नहीं यूज करेंगे तो फिर आपका जो रोड़ी है वो नीचे तक नहीं जा पाएगा और नीचे से जब आप अपना शटरिंग खोलेंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारे यहाँ हानि कम देखने को मिलेंगे, यानी बहुत सारे आपको वहाँ पे सरिया दिखाई देगा, नीचे से एक्सपोज होगा, जो बाद में आपको वहाँ पे मॉइस्चर की वजह से जंग लग जाएगा और आपका जीना कमज़ोर हो जाएगा, सरिया रस्ट होने लगेगा। तो कास्टिंग से पहले आपको कंक्रीट कवर ज़रूर यूज कर लेनी चाहिए। वहीं दोस्तों, कास्टिंग करने के बाद उस पर यहाँ पे ईंटे का जैसे आप यहाँ देख रहे हैं स्टेप चढ़ाया जाता है। तो दोस्तों, ये अपना पैसा बचाने के लिए और लोग ऐसे ईंटों का स्टेप चढ़वा लेते हैं और अलग से ये बहुत ही सिंपल मेथड है। लेकिन मैं दोस्तों कहूँगा कि आपको ये जो तरीका है बहुत पुराना तरीका है। अगर आप टेक्निकल व्यू से अपना घर बनाना चाहते हैं, जीना बनाना चाहते हैं, तो आपको डबल जाली का सरिया यहाँ पे ज़रूर जीने में यूज करना चाहिए, डबल जाली यहाँ पे ज़रूर बनाना चाहिए। और जीना में आप कोशिश ये करें दोस्तों कि कास्टिंग के साथ ही अगर आप उसके स्टेप को भी कास्ट करके काट लेते हैं तो सबसे अच्छा जीना बन के आता है। तो दोस्तों, मैं अगले वीडियो में आपको ज़रूर बताऊंगा कि डबल जाली का जीना आपको कैसे बनाना है और आपको उसमें सरिया कैसे बाइंड करना है और उसमें आप एक साथ कैसे कंक्रीट कास्टिंग करके उसके स्टेप को काट सकते हैं।